इस वीडियो में आप लोगों को जो हरा भरा जो घास दिख रहा है, सिर्फ ये गाय और भैंस के खाने के लिए ही नहीं होता है, ये बल्कि हमारे हेल्थ इशू के लिए भी बहुत अच्छा होता है। हर रोज़ मॉर्निंग में उठकर वॉकिंग करना चाहिए और खाली पैर वॉकिंग करना चाहिए और घास के ऊपर हमें डेली चलना चाहिए। इससे क्या होता है कि हमारे बॉडी में जो भी प्रॉब्लम होती है, जो भी जैसे कि बॉडी पेन हो या फिर आँखों की रोशनी अगर कम होती है, ठीक है, या फिर कोई भी बॉडी में हमारे हेल्थ इशू का प्रॉब्लम होता है, तो अगर हम डेली उठकर अगर वॉकिंग करते हैं मॉर्निंग में सुबह सुबह, तो हमारा जो बॉडी का जो प्रॉब्लम होता है, ठीक है, हमारे शरीर में जो भी प्रॉब्लम होता है वो ऑटोमेटिकली ठीक हो जाता है। आप सब लोग को पता ही होगा कि जब बचपन में हमारे दादाजी या फिर कोई भी बड़े बुज़ुर्ग थे तो हम बचपन में देखते थे कि वो सुबह सुबह उठकर जाते थे खेतों में, और खेतों में तो नॉर्मली हरियाली ही रहता है, तो उस वक्त उन लोगों का जो हेल्थ होता था बहुत अच्छा होता था। हेल्थ जल्दी उन लोगों को भी कोई बीमारी नहीं होती थी, कोई भी तकलीफ़ नहीं होता था उनके बॉडी में। तो मेन इसका रीज़न यही है कि वो लोग डेली सुबह सुबह उठते थे और हरियाली में ही रहते थे, खेत में ही रहते थे, काम करते थे, और इससे उनका जो हेल्थ इशू रहता था वो बहुत अच्छा रहता था। तो ये जो घास फूस होता है ये सिर्फ गाय और भैंस के खाने के लिए ही नहीं होता है, हमें डेली इसका फ़ायदा उठाना चाहिए। जो भी हर एक चीज़ जो इस दुनिया में है, हर एक चीज़ का कोई ना कोई अच्छाई भी है और बुराई भी है, ठीक है। तो ये जो घास है इसका जो भी अच्छाई है इसका फ़ायदा उठाना चाहिए हमें। अगर चप्पल पहनकर या फिर शू पहनकर अगर आप सुबह सुबह अगर हम वॉकिंग कर रहे हैं, ठीक है, जॉगिंग कर रहे हैं, तो कोई भी इसका जैसे कि फ़ायदा नहीं होता है। तो हमें खाली पैर घास के ऊपर चलना चाहिए, इससे हमारे हेल्थ का जैसे कि जो भी हमारे बॉडी में अगर प्रॉब्लम होता है उसका सुधार आता है। तो हमें हर रोज़ ये जो भी ये बातें हैं ये फॉलो करना चाहिए। जो भी एडवांटेजेस है इस ग्रास का, ठीक है, तो हमें फॉलो करना चाहिए एवरीडे। अगर आपका कभी मन फ्रेश ना हो या फिर कोई भी अगर आपके मन में कोई तकलीफ़ होता हो, ठीक है, या फिर आप जैसे कि आपका हेल्थ इशू है, तो आप कहीं अगर ग्रीनरी में जा जाते हैं या फिर गार्डन में जाते हैं या फिर अकेले घूमने जाते हैं सुबह सुबह, तो उस वक्त आप जानते हैं कि आपका मन कैसा हो जाता है। हरियाली में जाकर, ग्रीनरी में जाकर आपका मन कैसा हो जाता है, बहुत शांत हो जाता है और बहुत अच्छे आप आप अच्छे फील करते हैं। अगर आप चाहते हो कि आपका बॉडी हेल्थ अच्छा रहे, आपके आँखों की रोशनी अच्छी रहे, आपको गैस्ट्रिक का प्रॉब्लम ना हो, ठीक है, तो आप डेली आपको वॉकिंग करना होगा मॉर्निंग, वो भी खाली पैर, वो भी घास के ऊपर। अगर चप्पल पहनकर या फिर कोई अगर अगर शू पहनकर अगर आप डेली अगर वॉकिंग भी करते हैं, ठीक है, तो इससे आपको कोई उतना फ़ायदा नहीं होगा। तो मेन रीज़न है कि आपको खाली पैर वॉकिंग करना है, हर सुबह सुबह वॉकिंग करना है। इससे गैस प्रॉब्लम, जो भी बॉडी का बॉडी दर्द या फिर पेट दर्द होता है, ठीक है, नॉर्मली जो भी आपके बॉडी में प्रॉब्लम होता है, ठीक है, हमारे हेल्थ के रिलेटेड इशू जो भी रहता है, ये अगर डेली अगर वॉकिंग करते, अगर घास के ऊपर अगर आप सुबह सुबह अगर आप जो अगर चलते हैं डेली एवरी डे, तो आपका प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो सकता है। आजकल ज़्यादातर हमारे देश में ये प्रॉब्लम हो रहा है कि हर एक जगह से जो भी ग्रीनरीज है, जो भी जो प्लांट है वो ज़्यादातर काट कर यहाँ पे बिल्डिंग ज़्यादा बनाया जा रहा है, घर बनाया जा रहा है, अपार्टमेंट अपार्टमेंट्स बनाए जा रहे हैं। तो इससे हमारे हेल्थ के लिए भी बहुत इशू होता है। तो ज़्यादातर आप लोग कोशिश कीजिए कि हर जैसे कि हर दस दिन में या फिर एक हफ़्ते में अगर एक भी अगर पेड़ लगाते हैं, ठीक है, कहीं जंगल में से भी लेके आके अगर आप अपने एरिया में लगाते हैं, आप, आपका जो घर है अगर आपके नज़दीकी कोई आसपास में भी लगाते हैं, ठीक है, तो इससे बहुत फ़ायदेमंद होता है। अगर पेड़ बड़ा होगा तो आपको फल भी खाने के लिए मिलेगा और आपके घर के पास रहेगा तो इससे आपको एडवांटेजेस भी मिलता है। तो ग्रीनरी हमेशा फॉलो कीजिए, जो ये नेचुरल थिंग्स है, ठीक है, जो आज के ज़माने में जैसे कि हरियाली को हटाकर, ग्रीनरीज को हटाकर जैसे कि नए टेक्नोलॉजीज आ गए हैं, जैसे एसी कूलर आ गया है, तो ये एसी कूलर जो होता है इससे हम अपने पूरे ज़िंदगी भर या फिर हमारे नेक्स्ट अगले जनरेशन तक अगर हम हम इससे जैसे कि हमारे हेल्थ के लिए सुधार नहीं हो पाएगा। तो अगर अगर हम अगर आप चाहते हैं कि अगर आपका हेल्थ, हमारा हेल्थ अगर सही रहे, हमारे नेक्स्ट जनरेशन का भी हेल्थ अगर इशू अगर सही रहे, ठीक है, अगर स्वस्थ रहें, ठीक है, तो इससे हमें ग्रीनरी अपनाना होगा। जैसे कि पेड़ लगाना होगा, घास फूस लगाना होगा। अगर आपके गार्डन में या फिर कहीं पे भी कुछ जो भी है घास फूस है, उसे आप ख़त्म मत कीजिए। आप थोड़े थोड़े काट सकते हैं अगर ज़्यादा बड़े हो जा रहे हैं तो, पर आप उसे जड़ से ख़त्म मत कीजिए। अगर आप अपनी ज़िंदगी में कभी भी अगर डिप्रेशन में हो या फिर आपको अगर बोर लगता हो कि आप क्या करें, आपके पास कोई आइडिया नहीं है, तो आपको ज़रूर एक बार कहीं पे भी घूमने ज़रूर जाना चाहिए। जैसे कि वहाँ पे ग्रीन वादी हो, हरी वादी में जाना चाहिए घूमने के लिए। अगर वहाँ से अगर आप जाकर घूम के आते हैं तो उसके बाद आपका जो मन होता है, उसके बाद आपका जो फीलिंग्स होता है, ठीक है, आपको बहुत सारे आइडियाज़ मिलते हैं, आपका मन फ्रेश हो जाता है, आप आप रिफ़्रेश फील करते हैं। रिफ़्रेश फील करने के बाद आपको बहुत सारे आइडियाज़ आएंगे, आप कुछ आगे सोच सकते हैं कुछ करने के लिए। अगर हम सब हर हफ्ते में एटलीस्ट एक एक पेड़ या फिर ग्रीनरीज को अगर हम बचाते हैं तो हमें फ्यूचर में एसी या फिर फ़ैन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर हम अभी से ही अगर ग्रीनरी हमारे आ, हमारे नियर बाई लोकेशन या फिर इस दुनिया से अगर हम ग्रीनरी अगर ख़त्म कर देते हैं, ठीक है, तो हमें वो आगे चल के बहुत ज़्यादा गर्मी का सामना करना पड़ेगा और ज़्यादातर कूलर और पंखे की ज़रूरत हमें पड़ सकती है। पर ये हमेशा हम लाइफ टाइम तक हम इसे यूज़ नहीं कर पाते कर पाएंगे, क्योंकि एसी और कूलर जो होता है अगर सिर्फ हम घर के अंदर ही अगर हम इसे यूज़ कर पाएंगे, सिर्फ जो घर होता है इसके अंदर ही हम यूज़ कर पाएंगे, घर के बाहर अगर हम निकलते हैं तो हमें गर्मी का जो जो गर्मी होता है उसी को हमें फेस करना पड़ेगा। पर अगर ग्रीनरी ग्रीनरी होता है, अगर आउटसाइड अगर हम ग्रीनरीज को अगर जैसे कि अवॉइड नहीं करते हैं तो अगर हम घर में भी रहेंगे तो हमें नॉर्मल फील होगा, गर्मी नहीं होगा, और घर के बाहर भी निकलेंगे तो हमारे हेल्थ के लिए भी ये अच्छा होगा।